Pali में BachpanBachao अभियान के तहत बाल विवाह की रोकथाम और इसके दुष्परिणामों के बारे में लोगों को जागरूक किया जा रहा है। इस अभियान में नरेगा श्रमिकों के साथ प्रवासी राजस्थानी और रेल कर्मचारी भी अपनी सहभागिता निभा रहे हैं। प्रस्तुत है एक रिपोर्ट।
को लेकर इन दिनों Pali में बाल विवाह के विरुद्ध जन जागरूकता का अभियान गांव की चौपालों से लेकर रेलवे स्टेशनों तक चलाया जा रहा है। इस अभियान में आम लोगों के साथ नरेगा श्रमिकों के साथ प्रवासी राजस्थानी और रेल कर्मचारी भी अपनी सहभागिता निभा रहे हैं।
हम सबसे ये प्रेरणा लेनी चाहिए इन रैली से कि बाल विवाह रोके और उनके हमें प्रेरणा देवे और उनको प्रोत्साहन देवे, यही हमारा विचार है।
समाज के लिए अच्छा नहीं है बाल विवाह। समाज को आगे आके मतलब बाल विवाह रोकना चाहिए, यही चाहते हैं। शिक्षित हो गए तो ऑटोमेटिकली बच्चों को समझ में आएगी क्या होना चाहिए, समाज में क्या होना चाहिए, कैसा होना चाहिए।
किसी समय में बाल विवाह होना एक आम बात थी। परिवारजनों के द्वारा अपने बच्चों को जन्म से कुछ समय बाद ही बाल विवाह के बंधन में बांध दिया जाता था, जिससे बालिका शिक्षा की दर बहुत कम थी। इस मामले में शारदा एक्ट भी बनाया गया। पहले तो उस पर अमल होता नजर नहीं आया। जैसे जैसे शिक्षा का स्तर बढ़ा, वैसे ही बाल विवाह के रोकथाम की पालना तेजी से होने लगी। अब भी बाल विवाह दूर दराज के क्षेत्रों में चोरी छुपे होते हैं।
बाल विवाह न तो होने देंगे और न हम करने करेंगे, और अगर हो रहे हैं तो उनकी सूचना हम गुप्त में हम संबंधित ग्राम पंचायत या संबंधित स्कूल के प्रधानाचार्य को देंगे। मेरा कार्य क्षेत्र है यहाँ इस जो है पहाड़ी क्षेत्र है, अधिकतर ग्रामीण लोग पहाड़ी पहाड़ी इलाकों में रहते हैं, तो वहाँ पर उनके गांव में क्या है कि एक लड़की के साथ में दूसरी लड़की का भी मतलब छोटी उम्र में एक लड़की शादी करनी है तो वो कर लेते हैं ताकि उनका जो खर्चा है वो कम हो जाए। तो इस मुहिम को हम जागरूक करने के लिए हम काम कर रहे हैं।
तो बहुत लोग जागरूक हो रहे हैं और बाल विवाह पे रोक भी लगाई जा रही है और पहले बहुत हो रहे थे, अभी देखने को बहुत कम मिल रहा है। तो यही ये संदेश सब आगे तक पहुंचता रहे और बाल विवाह के लिए रोक लगाई जाए।
बाल विवाह के कारण होने वाली घरेलू हिंसा जैसे मामलों को बढ़ता देख आज भी जन जागरूकता की आवश्यकता महसूस की जाती है। इसी को लेकर Pali में कैलाश सत्यार्थी चिल्ड्रन फाउंडेशन के BachpanBachao आंदोलन की ओर से ग्रामीण एवं सामाजिक विकास संस्था के बैनर तले गत एक माह से बाल विवाह रोकथाम के लिए बाल विवाह मुक्त भारत जन जागरूकता अभियान चलाया जा रहा है। इस अभियान में नरेगा श्रमिकों को नुक्कड़ नाटक के द्वारा जागरूक किया जा रहा है। इस अभियान में नरेगा श्रमिकों, रेल और बसों में यात्रा करने वाले प्रवासी राजस्थानी भी हिस्सा बन रहे हैं।
ग्रामीण एवं सामाजिक विकास संस्थान के जिला समन्वय ओम प्रकाश पांडे सहित प्रवासी राजस्थानियों का कहना है कि बाल विवाह करने से बहुत सारे नुकसान है। ऐसे में जन जागरूकता अभियान लोगों के लिए वरदान साबित हो रहा है।
हम लोग कैलाश सत्यार्थी फाउंडेशन के साथ में काम कर रहे हैं, जिसमें हम लोगों के अभी 16 सितंबर से लेकर 16 अक्टूबर तक एक्शन मंथ मनाया जा रहा है। इस एक्शन मंथ में हम लोग बाल विवाह के खिलाफ काम कर रहे हैं। इसमें पिछले आठ दिनों से हम लोग हस्ताक्षर अभियान के ऊपर चले हुए हैं, हस्ताक्षर अभियान हम लोग करवा रहे हैं। साथ ही साथ कैंडल मार्च, इसके अलावा स्कूलों में शपथ, गाँवों में शपथ, नरेगा साइट चल रही है तो वहाँ पे शपथ, हम हर जगह शपथ का आयोजन कर रहे हैं बाल विवाह के खिलाफ, क्योंकि बाल विवाह सामाजिक रूप से एक बहुत बड़ी कुरीति है और सदियों से चली आ रही है। तो इस कुरीति के खिलाफ हम लोग काम कर रहे हैं।
छोटे बच्चों का विवाह नहीं करना चाहिए, उससे उनके एजुकेशन और शारीरिक स्थिति भी गड़बड़ा जाती है। इसलिए कभी बाल विवाह नहीं करना चाहिए और नहीं करने देना चाहिए किसी को।
दूरदर्शन समाचार, जयपुर।